जय हिंद दोस्तों, आज बात करेंगे कि ऐसे निर्माण की जो कि आज से तीन महीने पहले बना और पहली ही बारिश में वो पूरा निर्माण कोलैप्स हो गया। इस निर्माण में करीबन 25 से ज़्यादा लोगों की मृत्यु हुई है और 20 से ज़्यादा लोग इंजर्ड हुए हैं, घायल हुए हैं। ये बात कर रहा हूं मैं Ghaziabad में एक जगह है मुरादनगर के एक श्मशान घाट की, जहां पर ये घटना घटित हुई। इस घटना का असर इतना ज़्यादा हुआ कि इसके लिए जो चेहरे चिन्हित किए गए, जो अधिकारी इसके लिए शामिल थे इसमें, इस निर्माण को, क्योंकि आप लोग समझ रहे हैं तीन महीने में कोई निर्माण ढह जाए तो कितना ज़्यादा वहां पे भ्रष्टाचार हुआ होगा ऑब्वियसली। तो इसके लिए जांच भी चल रहा है, जांच का विषय तो है ही, लेकिन as a civil engineer point of view आप लोगों को क्या ऐसे तरीके हैं कि इन सब चीजों से बच सकते हैं, क्योंकि लोगों की जान बेहद ही कीमती है। क्योंकि हम यदि किसी का घर बना रहे हैं तो हम civil engineer हैं, हम कॉन्ट्रैक्टर हैं यदि हम किसी का घर बना रहे हैं। लेकिन सोचो दोस्तों, आप एज अ civil engineer किसी कहीं वर्क कर रहे हैं, वो कंपनी के लिए वर्क कर रहे हैं, लेकिन उस घर को कोई खरीदेगा जिसने जिंदगी भर की जमा पूंजी उस घर को खरीदने में लगाई होगी। तो आप किसी के साथ, घर के साथ स्ट्रक्चर के साथ छेड़खानी नहीं करेंगे, क्योंकि आप जिस बिल्डिंग में बैठे हुए हो, अभी सोचो, फील करो इस चीज को, आप जिस बिल्डिंग में अभी बैठे हुए हो, आपने फील किया क्या ये building collapse हो जाएगी? आप फील करते हो क्या रोड पे चलते हो आप फील करते हो क्या रोड अभी कोलैप्स हो जाएगी, नीचे बैठ जाएगी, ब्रिज टूट जाएगा, ब्रिज के ऊपर चलते हो आप कभी सोचते हो ऐसा? नहीं सोचते। क्यों? क्योंकि आप भरोसा करते हो उस civil engineer पर, उस कॉन्ट्रैक्टर पर जिसने वो घर बनाया होगा, जिसने वो रोड बनाई होगी, जिसने वो ब्रिज बनाया होगा, ये भरोसा करते हो आप। तो आप भी क्या हैं, आप दूसरे क्रिएटर हैं गॉड के बाद। गॉड ने तो इस पृथ्वी को बनाया, लेकिन उस पृथ्वी में रहने के लिए, उस पृथ्वी में चलने के लिए, उस पृथ्वी में आसान ट्रांसपोर्टेशन के लिए आपने रोड का निर्माण किया, आपने ब्रिज का निर्माण किया, रहने के लिए लोगों के लिए घर का निर्माण किया, क्योंकि आप as a civil engineer work करते हैं। गॉड के बाद दूसरा क्रिएटर आपको माना जाता है। इसलिए घर के साथ, किसी भी बिल्डिंग के साथ, किसी भी रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स या कमर्शियल बिल्डिंग्स या रोड या ब्रिज, उसके स्ट्रक्चर के साथ छेड़खानी नहीं करेंगे हम कभी, क्योंकि लोगों की जान से ज्यादा कीमती कुछ भी नहीं है। एक शमशान घाट ऐसी जगह भी ये हादसा घटित हुआ। आप लोगों में बताना चाहूंगा, अजय त्यागी जो वहां के कॉन्ट्रैक्टर थे, उन कॉन्ट्रैक्टर के कामों में पहले भी धांधली पाई गई है, लेकिन फिर से उन्हें टेंडर मिल जाता है। लोग टेंडर के लिए संघर्ष करते हैं, लेकिन ऐसे कॉन्ट्रैक्टर को टेंडर मिल जाता है जो पहले से जिनके ऊपर जांच बैठी हुई है। इस मामले में यूपी के जो मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी, जिन्होंने अभी एसआईटी की जांच तो बैठाई है, इसमें साथ के साथ यहां पर जो ईओ है, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर निहारिका, निहारिका को यहां से निलंबित कर दिया है, मुरादनगर से कंप्लीटली नगर पालिका से निलंबित कर दिया है। यहां पर सुपरवाइजर और साथ में इनके जो जेई हैं, जेई को भी यहां से निलंबित कर दिया है। जांच का मामला है, जांच का विषय है, अच्छा है यहां पर जांच जल्दी हो इस चीज में, जो 25 लोगों के घरों में जो मृत्यु हुई है उससे जल्दी ही उन लोगों को इंसाफ मिल सके। अब दोस्तों बात करते हैं यहां पर कि कोलैप्स क्यों हुआ। कोलैप्स होने के पीछे जो मेन कारण था वो था फाउंडेशन का होना। देखिए, मैंने कहा आप लोगों से फाउंडेशन, फाउंडेशन जितना अच्छा स्ट्रांग होगा उतना हमारा स्ट्रक्चर बेहद ही अच्छा होगा। जब हम बात करते हैं एस्टिमेशन, जब मैं आपको यूट्यूब वीडियोस पर पढ़ाता हूं आकर, तो एस्टिमेशन के टाइम पर मैं आपसे बोलता हूं फाउंडेशन पार्ट में सैंड फिलिंग, पीसीसी, फिर उसके बाद आपका फुटिंग कंक्रीट, फुटिंग कंक्रीट में उसका जाली हम चेक करें, पेडेस्टल कॉलम, फिर बैक फिलिंग, ये सारा पार्ट यदि अच्छा होगा। आप देखिए वहां पर क्या था, फुटिंग आपके नेचुरल ग्राउंड लेवल पर ही प्रोवाइड कर दिया। सोचो अगर वहां पे मैं गड्ढा खोद के फुटिंग को अंदर प्रोवाइड करता, थोड़ा सा कॉस्ट ज्यादा जाता, मेरा पैसा तो मिल ही रहा है मैंने मुझको 55 लाख रुपए का टेंडर था वो, 55 लाख रुपए का जब टेंडर वहां पे मुझे अमाउंट तो मिल ही रहा है मुझे, मैं बस वहां पे गड्ढा खुदवा के फुटिंग को अंदर अच्छे से प्लेस कर देता तो ये हादसे से बच सकते थे। ये as a civil engineer point of view आप लोग समझिए इसको, यदि स्टेबिलिटी अच्छी नहीं होगी तो हमारी फाउंडेशन अच्छी कैसे हो पाएगी। जब हम बात करते हैं कोई इलेक्ट्रिक पोल हुआ यहाँ पे, फॉर एग्जांपल ये इलेक्ट्रिक पोल है यहाँ पर, मैं इसको यहाँ पे देखो, इसको मैंने यहाँ पे पकड़ लिया, ये नीचे बिलो द ग्राउंड लेवल चला गया, देखो स्टेबिलिटी मिल गई इसको। लेकिन अब मैं इसको कह रहा हूं ऐसे खड़ा हो जाओ, हो पा रहा है क्या? ये नहीं हो पा रहा, क्योंकि इसको स्टेबिलिटी नहीं मिल रही। कॉलम को भी स्टेबिलिटी मिलने के लिए उसको हमें बिलो द ग्राउंड लेवल ही प्रोवाइड करना पड़ेगा, वरना ऐसे हादसे होते रहेंगे, शोक मनाते रहेंगे, हम मौन रखते रहेंगे, जांच होती रहेगी, लेकिन ऐसे कांड होते ही रहेंगे इंडिया में। तो दोस्तों as a civil engineer point of view, foundation, foundation के बाद यहां पर जो मटेरियल था, मटेरियल की कंप्लीटली टेस्टिंग होनी चाहिए। क्या वहां पर आपको जो कंक्रीट का ग्रेड दिया था वो कंक्रीट का ग्रेड अचीव हुआ क्या? स्ट्रेंथ कंक्रीट का ग्रेड अचीव हुआ क्या? स्ट्रेंथ नहीं हुआ होगा, है ना। खराब गुणवत्ता के कारण ये हादसा हुआ। तीन महीने में कौन सा जमीन, तीन महीने में कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट होगा जो नीचे कोलैप्स हो जाएगा? कोई चांस ही नहीं है यार कोलैप्स होने का। एक इंजीनियर बिल्डिंग को डिजाइन करता है 75 सालों के लिए, 75 साल, और यहां तो मैं बात कर रहा हूं तीन महीने में कोलैप्स हो गया। तो ये भ्रष्टाचार का खेल चला आ रहा है। खराब गुणवत्ता का जो प्रोडक्ट यूज करते हैं मार्केट में, उसे यूज ना करके हम एक अच्छी गुणवत्ता का एक प्रोडक्ट यूज करें जिससे ऐसे हादसे ना हो, क्योंकि एक इंसान की जान की कीमत बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप देख सकते हैं एक कॉन्ट्रैक्टर के लालच में कैसे आज कितने परिवार उजड़ चुके हैं, साथ ही साथ कितना मैन पावर, कितना टाइम, कितना पैसा यहां पे वेस्ट हुआ। कॉन्ट्रैक्टर को हो सकता है आने वाले टाइम में फिर से कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए, फिर से ये काम होता रहे, लेकिन वो जो परिवार आज बिछड़ चुके हैं, जिनके परिवार आज उजड़ चुका है, वो वापस नहीं मिलेगा कभी भी। दोस्तों यहां पर as a civil engineer आप लोग बहुत ही अच्छा work role as a play करते हैं, तो उसके लिए हमें कंप्लीटली कोशिश करनी चाहिए कि जितना भी कंस्ट्रक्शन प्रोसेस होता है कंस्ट्रक्शन में, वो सारे कंस्ट्रक्शन प्रोसेस आपको पता होना चाहिए, सारे स्पेसिफिकेशन आपको पता होना चाहिए कि कितना प्रोवाइड करना है, कितना थिकनेस होना चाहिए। हम अपने यूट्यूब चैनल पर तो प्रोवाइड करते हैं दोस्तों इन सब चीज़ों को कि कंस्ट्रक्शन प्रोसेस कैसा होना चाहिए। आप लोग यहाँ पर कंप्लीट देख सकते हैं, हमारे जो प्लेलिस्ट में वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर आप सभी तरह की सही जानकारी, सभी तरह के कंस्ट्रक्शन प्रोसेस को जानना चाहते हैं तो सिविल गुरुजी ने आप लोगों के लेकर आए हैं construction operating process COPS course को। इस कोर्स का नाम है कॉप्स, कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग प्रोसेस, जिसके लिए कंप्लीट जानकारी जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है और एक नंबर है नाइन ट्रिपल वन, जो आपको बोर्ड लाइन पर नंबर दिख रहा है nine triple one double zero one two three four. इस नंबर पर कॉल करके आप सभी तरह की संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं, civil engineering के कैरियर के रिगार्डिंग इस कोर्स के बारे में कंप्लीट जानकारी ले सकते हैं, जिससे आप लोगों को सभी तरह के स्पेसिफिकेशन, सभी तरह के आपको कंस्ट्रक्शन प्रोसेस, सभी तरह का बार बेंडिंग शेड्यूल, सभी तरह का आपको quantity survey and rate analysis और सभी तरह का आपको बिल्डिंग इंजीनियरिंग के साथ साथ आपको सभी तरह के civil engineering में यूज होने वाले सॉफ्टवेयर की कंप्लीट जानकारी मिल सके, जिससे आप लोग अपने civil engineering कैरियर में अच्छे से ग्रो कर पाएं। तो दोस्तों बने रहिए सिविल गुरुजी के साथ, ऐसे ही और वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आता रहूंगा आपको अवेयर करने के लिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
Presenting Civil Guruji app available in Google Play Store. Download now.